दीन द्यालुपाद्या गोरकपूर विशिद्याले के 38 दिछान सप्ता के अंतरगत गुरुवार को गोरकपूर विशिद्याले के शिच्छा संकाय के द्वारा ओरिजिन एंड डेवलप्मेंट आफ डिसेप्लिन विशय पर समवाद भवन में विशिष्ट व्या ख्यान आयो करिकरम की शुरुवात मुकतिती पूर्व अधिस्टाता एवं अध्याश लखनौव विश्विध्याले के प्रोफेसर उमेश्चन वशिष्ट एवं दीन द्यालूपाध्या गोरगपूर विश्विध्याले के कुलपती प्रोफेसर वीजय कृष सिंग सहित सिच्छा संकाय अध्याज द्वारा दीप पर जलित कर एवं मासुर्फती की मूर्ती पर मालेर पर करने के साथ किया गया इस होसर पर मुकतिती एवं विश्विद्याले के कुलपती को माला पहना कर अंगवस्त एवं इसमिर्थी चिन देकर स्वागत किया गया कारिकरम के दोरान ही विभाग से निकलने वाले जर्नल का विमोचन भी किया गया मुकवक्ता पूर अधिश्टाता एवं अध्यास लखनो विश्विद्याले के प्रोफेसर उमेश्यन वशिष्ट ने बताया कि ग्यान के तीन पक्ष ग्यानात्मक भावनात्मक एवं किर्यात्मक हैं भारती दर्शन में ग्यानात्मक एवं भावनात्मक दोनों पश महत्वपूर हैं अस्थाई ग्यान प्राप्त करने के लिए विशे की मूल प्रकृति को समझना होगा ग्यान के विकास के मनभेद की अपेच्छा मतभेद होना चाहिए ग्यान का विकास मनुष के विकास साथ स इसलिए संसार का परतेक व्यक्ति दार्शनिक कहा जाता है ज्यान की विकास के साथ सबसे पहला विशय नेच्रल फिलासफी अस्तित में आया जिसके बाद विशय विस्तार हुआ वर्तमान यूग डिसिप्लिन्स का है अब विशय की बजाए डिसिप्लिन्स पर जोर है शुकला प्रोफेसर विनोद कुमार सिंग प्रोफेसर रवी शंकर सिंग डॉक्टर राश्राश शाही प्रोफेसर जीतेनल मिश्र प्रोफेसर हर्श कुमार सिंह सहाय काचार डॉक्टर राजेश कुमार सिंग डॉक्टर मीतु सिंग सहित बड़ी संख्या में च्छा च्छ अधिकार मिले हम हमेशा उसकी बंदरी करते रहेंगे मातरकदी के चित्र पर माल्यारखन सरयोग करेंगी तेरी चरण में क्यार मिलता है मां क्यार मिलता है मां क्यार मिलता है तेरी चरण में क्यार मिलता है तेरी चरण में क्यार मिलता है तेरी पार मिलता है में क्यार मिलता है चुछ दो जा परफ़ाई दुछ प्रफ़ाई बुद दुछ अधियर मेर्फ दुछ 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 दिधी। एक विशे जिसको भार्थिय शिक्षा शास्त ने तश्वास में 2009 तश्वास हो गए लेवल तब से पहचाना दिली विश्व उद्याय में जब मैं पढ़ाता था 1989-79 की बात है इसके दाधात लगी जी प्रिटेंग में उस समय 9th क्लास की वो टेक्स्वुक जी किताब का नाम था लेजर आफ साइस और साइंटिफिक में था उनका मानना था कि किसी विशे का घ्यान आप जब तक नहीं रहे सकते जब तक उस विशे की मूल प्रकृति तो ना समझे तो महां तो 9th क्लास की टेक्स्वुक है मेरे मनना है कि आज हुआ रहे हैं M.E.M.S.C. लेबल पर बिल्कृति तरह की किताबें नहीं बनाई जाती है तो इस बर्ष्टी से इस विशे को दोजाब पांच और दोजाब नो में रहचाना गया उनकों समझा गया जैसा कि दोग्ताजी ने बताया बड़ा मुझे लगा कि मेरा तो मुझे लगता है कि दोजाब ने जीन विद्वु गिनाई लगा कि शायर काफी कुछ मेरी बात के थी है जो मैं कहता अब हुआ कौरत्पुर दिन रयांतर अधुपाद्याः विश्व में रहा त्र ai में जोड़ यहाज तोले लोलिज से जुड़े हुए हैं, ज्ञान से जुड़े हुए हैं विश्व सारे विश्व का जान ज़ए है तो मूड सधंडक संकल बनाय हुए है दुलिया कि किसी में कौने से कोई भी गट्री आकर जान आचलगा सकता है वो विश्व में जान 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 है प्रुम्परा में दीक्षा दी जाती है, बुर्पुलकाल दीक्षा दी जाती रही है, दीक्षा में समारोध होता है पाका था तो इन दौनों पक्षों का सुन्दर वैश्विक पक्ष वैश्विक या सालो भमे के सत्य को जानने का पक्ष ईनुवर्सल तुछ और दीक्षा इनका सुन्दर समन्पर का आज उमों का है मैं रिशे ही अपने आपको बना वर्भाणी महत्तम के उस रिशे पर मुझे बाद करने का मुंका मिला है तीन चीजे मोटे तोर पर रहेंगी क्यान कहसी आया कैसी आया क्यान में दो आगे चलके वेकास हुआ और आज मरत्मान में सारी दुन्या में 24 तीन है इस तीन पख्शों कर में दियान दिलाने का प्रयास करूबा ऐसा नहीं है कि मैं जो कुछ भी बाद करूँगा तो आप सब नहीं जानते होंगे निश्य जानते होंगे आज अज रहते होंगे पहले विशे पढ़ाई जाते थे, अब डिसिब्लिंस की बात होने लगए है, इन में भी आजकर भारत में विशे शुरूप से काफी छलवा रहा है, विशेशों में रहा पहले जब्ला फिर हमारे यहां है, विशायों में मेरे पूल जी कहा करते थे, प्रफर सुलेटु दानार रुको पाजाजी चिंगी शुरूप जाले के लाज्यापर के इंडियागे लीडिक इकॉनोमिस से, कि मतवेद होने चाहिए, विशे और ज्यानाथ का गूल से, ज्यान के एक्षेशन में मतवेद बहुत जब्ली है, हाँ मनवेद नहीं होने इसमें दिक्षान समारो सप्ता के अंतरगत, आज सुक्षा संकाय के द्वारा, ओरिजीन एंड डेवलब्मेंट आफ डिसिप्लिन्स, यानी विश्यों या अनुसासनों की उत्पत्ति एवं विकास विशेपर, लखनव विश्विद्याले से आये, प्रफेसर उमेश्य अं वशेष्ट जी का व्याख्यान आयजित किया गया है, प्रोफेसर उमेश्य अंतरवसेष्ट दिक्यान एवं दर्शन के मुर्धन्य विद्वान हैं और इन्होंने कैसे मानव का ज्यान विक्सित होता गया, और कैसे उसको सुरक्षित रखा गया, और आगे क्या पूरे विश्विद्याले के विभिन विभागों से आये अध्यापकों चात्रों एवं बीएड एवं बीए एजुकेशन विभाग के आये अध्यापकों एवं चात्रों के समक्ष एक अत्यन्ती विचारुत्ते जग व्याख्यान दिया इसमें मानिय कुलपत जी परतिकुलपत जी और अनुसर्मन समीती के संयोजक रजवंत राब जी लगातार बैठे उन्होंने ध्यान से उनके ब्याख्यान को सुना और अन्त में अध्यक्षिय उद्बोधन में मानिय कुलपत जी ने सभी चीजों का बड़े अच्छे ढंक से समन्वित एक द्रिश्य हम लोग के सामने रखा कि कैसे लगातार मानव का ज्यान विक्सित हो रहा है और भविश में कैसे यह अधिक कल्यानकारी होगा